आज कल आप लोग गजनी फिल्म देखे होंगे गजनी फिल्म में देखते थे न हीरो मेमोरी लॉस बीच बीच में अमीर कार भूल जाते थे कि हमको कुछ याद काम करना रहा सामने को पिरोधी भी आ जाए तो उनको याद नहीं रहता था कि पिरोधी है आज कल वही हाला थे याद्टी नेश्पोनेशन में आपके साथ अब जेस संग भी आरके मुख मंतरी नीच मार मेमोरी लॉस मुख मंतरी हो गए हैं ऐसा बोलना है बीजेज पी के परदेश द्द्धक समराज चोधियर का उनका साब तरप में आप पर पर नहीं आपने देखा हो गया है कि कि नह बातों को आज कल आप लोग गजनी फिल्म देखें हो गजनी फिल्म में देखते थे न हीरो मेमोरी लॉस वह बीच बीच में अमीर कान भूल जाते थे कि हमको कुछ याद काम करना सामने को पिरोधी भी आजाए तो उनको याद नहीं रहता था कि पिरोधी है आज कल वही हाला यहार करसरिणी का वह हो गए है मेमोरी लॉस मुखमंधिक लुटुनें लिए कि पिक आज कर आप भूला चुप है और इसलिए बूला चुक aí साथियों कि जौर साहब की आत्मा उनके सरी में घुस गई जौर साहब के साथ बहुत पाप किया है उन्हों में हमको याद है उन्हें सची आणवे का चुनाव सातियों आधनिये भीम सिद्धी यहां बैटे समतापाटी के नेता थे और कोई नालंदा का सीट जीतने की स्थित में नहीं था आधनिये जौर साहब को ले जाकर समतापाटी ने जीता नितीश कुमार की स्थिति यही ऐसा थी जिस बिहार में सुसासन के नाम पर आपने सरकार बनाया था साथियों तो हजार पाच लालु प्रसाद जी को भी भाज़ता के लोगों ने अतीप पिचड़े के लोगों ने मुखमंत्री बनाने का कान के लालु जी काते से जिन है हमारोपा जीन यही अतीप पिछड़ा था नितीश कुमार तो आपने सुना बीजेपी के परदेश अध्यक समराज चौदी का किस तरह से बता रहे हैं कि बिहार के मुखमंत्री नितीश कुमार का मैमोरी लॉस हो गया है उन्होंने एक फिल्म का उधारन देती हुए कि किस तरह से अमीर खान का जो फिल्म में मेमोरी लॉस हो जाता उसी तरह बिहार के मुखमंत्री नितीश कुमार का मैमोरी लॉस हो जाता हम इसलिए ऐसा बोल रहे है क्यूंकि वह आपने देखा कि कि पैर चुक समस्कार